Hello friends, welcome to my YouTube channel SKG SAMANYA GYAN। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको हिमाचल दर्पण के जो लेटेस्ट वीडियो हैं वो मिलते रहें। हम हिमाचल प्रदेश का भूगोल पढ़ रहे हैं, बी फाइव, वनस्पति, वन, जीव जंतु, वन्य जीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय पार्क और जैव विविधता। अब हमने वन और पर्यावरण पढ़ना है। आ, पेज नंबर जो है वो है 76। आ, वन और पर्यावरण का जो टॉपिक है ये जो है वो इकोनॉमिक सर्वे से लिया गया है और आगे जब आप ऑब्जेक्टिव और वन लाइनर पढ़ेंगे तो उसमें आपको इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी मिलेंगे जो पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछे गए थे। आ, बाकी आ, जो और क्वेश्चंस हैं, जो आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है उसके क्वेश्चंस भी कुछ आएंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं। फर्स्ट है एकीकृत वन सुरक्षा योजना। तो वनों में आग, अवैध कटान एवं अतिक्रमण का खतरा हमेशा बना रहता है, इसलिए यह आवश्यक है कि उचित स्थानों पर चेक पोस्ट स्थापित किए जाएं ताकि लकड़ी के अवैध व्यवहार व्यापार पर रोक लगाई जा सके और उन सभी वन मंडलों में जहां आग एक विनाशकारी तत्व है, अग्निशमन उपकरण और तकनीक उपलब्ध करवाई जाए। इसलिए ये एकीकृत वन, वन सुरक्षा योजना जो है वो शुरू की गई है। एक तो अवैध व्यापार को रोकने के लिए और दूसरा जो आग वगैरह लगती है वनों को, उनको रोकने के लिए। वनों के कुशल प्रबंधन और सुरक्षा हेतु एक अच्छे संचार तंत्र की आवश्यकता होती है। ठीक है, इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए एकीकृत वन सुरक्षा योजना जो है वो केंद्र सरकार के सहयोग से चलाई जा रही है। इस योजना के अंतर्गत 2016-17 में लगभग 438 लाख रुपए जो है वो व्यय करने का प्रावधान है। और बाकी तो ये आपका जो है ये हर साल जो है वो अमाउंट चेंज होता रहता है, इसको पढ़ने की हमें आवश्यकता नहीं है। तो मेन है ये अवैध जो व्यापार होता है और जो जंगल में आग लगती है और जो आपस में संचार तंत्र है उसमें जो आ, कमी है उसका कुशल प्रबंधन हो सके इस वनों का, तो उसके लिए जो है वो एकीकृत वन सुरक्षा योजना जो है वो केंद्र सरकार के सहयोग से चलाई जा रही है। दूसरा आता है मिड हिमालयन जलागम विकास परियोजना, मध्य हिमालय जलागम विकास परियोजना। तो मध्य हिमालय जलागम विकास परियोजना जो है वो लगभग 1 अक्टूबर 2005 को शुरू की गई। 6 साल के लिए थी ये योजना, लगभग 365 करोड़ रुपए की थी ये यो, योजना। और ये जो है वो वर्ल्ड बैंक और राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई थी। आ, वर्ल्ड बैंक इसमें मेन है, 80% पैसा जो है वो वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक जो है आ, वो लगा रहा था और परियोजना की लागत का 10% हिस्सा जो है लाभार्थियों द्वारा उठाया जा रहा था। राज्य सरकार का इसमें 20% योगदान था। इसके अलावा जो तीसरा है वो है Himachal Pradesh forest ecosystem climate proofing project. ये अभी मेंस में आपने जो हम वीडियो पहले बना रहे थे, पहला वाला वीडियो जो है बी फाइव का, उसमें एक क्वेश्चन भी आया हुआ था मेंस में। और ऑब्जेक्टिव में भी आप देखेंगे कि कौन सा, जैसे कौन सा देश इसमें या कौन सा बैंक इसमें सहयोग कर रहा है। तो Himachal Pradesh forest ecosystem climate proofing project जो है वो जर्मन सरकार है और जर्मन सरकार का जो के एफ डब्ल्यू बैंक है उसकी सहायता से चलाया जा रहा है 310 करोड़ की लागत से ये। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया किन दो जिलों में चलाया जा रहा है, तो ये जो है कांगड़ा और चंबा जिलों में चलाया जा रहा है। जर्मन सरकार के एफ डब्ल्यू बैंक 310 करोड़ कांगड़ा और चंबा जिले में चलाया जा रहा है और अगले सात सालों के लिए Himachal Pradesh forest ecosystem climate proofing project जो है वो स्वीकृत हुआ है। तो 2015-16 में शुरू हुआ है, ठीक है, 16-17 में 40 करोड़ रुपए लगाए हैं और इक्कीस इकतीस बारह सोलह तक 1.4 इसमें व्यय कर चुके हैं। जर्मन सरकार का एक और बैंक है जी I Z द्वारा इसमें तकनीकी सहयोग दिया जा रहा है तीन सालों के लिए। आ, इसके अलावा 25 करोड़ रुपए की लागत से प्रदेश में एकीकृत इकोसिस्टम सर्विसेज अप्रोच अपनाने हेतु भी जो है वो स्वीकृत किए जा चुके हैं जर्मन सरकार का जो बैंक है जी I Z द्वारा। इसके अलावा जो चौथा पॉइंट है हमारा स्वां नदी एकीकृत जलागम प्रबंधन परियोजना। ये बहुत बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछा गया है कि जो स्वां नदी है ऊना की स्वां नदी, उसका जो एकीकृत जो जलागम परियोजना है वो किसके किस कौन सा देश उसमें सहयोग कर रहा है और कौन सा बैंक है। तो इसमें जापान जो है वो सहयोग कर रहा है और जापान का कौन सा बैंक है, जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी जीका, वो इसमें सहयोग कर रहा है और ये ऊना जिले में चलाई जा रही है। और ये भी कई बार पूछ लिया जाता है कि कितना एरिया में चलाई जा रही है, तो ये छियानवे ग्राम पंचायतों के 619 वर्ग स्क्वायर किलोमीटर में चलाई जा रही है। क्षेत्र के बयालीस उप जलागमों का चयन किया गया जिनमें परियोजना के विभिन्न गतिविधियों को कार्यान्वित कार्यान्वित किया जाएगा। तो एक तो इसमें जीका जो जापान का बैंक है, 619 वर्ग किलोमीटर, छियानवे ग्राम पंचायतें, और इसमें पिचासी परसेंट हिस्सेदारी जो है वो जापान की है आ, और बाकी जो है वो राज्य सरकार की है। फिर बात करते हैं वन रोपण की। अगर हम वन रोपण की बात करें तो वन रोपण का कार्य वनोत्पादक वन योजना तथा भू संरक्षण योजना के अंतर्गत किया जा रहा है। इन योजनाओं में वन आच्छादन में सुधार, विभागीय पौधारोपण व सार्वजनिक वितरण के लिए पौधशाला तैयार करना, चरागाह व गोचर भूमि में सुधार, ईंधन व चारा, गौण वन उपज, भू एवं जल संरक्षण, वनीकरण परियोजनाएं इत्यादि जो है इसमें शामिल है। और जो 2016-17 का वित्त वर्ष था उसमें 15,000 हेक्टेयर क्षेत्र में पौधारोपण का लक्ष्य रखा गया था। इसमें कैंपा और केंद्र सहायता से प्राप्त योजनाएं भी शामिल हैं जिस पे लगभग 50 करोड़ का व्यय किया गया। आ, बाकी जो है 2016-17 में 35 लाख औषधीय पौधे जो हैं वो रोपने का लक्ष्य रखा गया था। फिर हम बात करते हैं छठा पॉइंट जो है राज्य जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रकोष्ठ। वर्ष 2015-16 में स्थापित हिमाचल प्रदेश जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रकोष्ठ को विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार के अंतर्गत हिमालय की जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसको बनाए रखने के लिए जो राष्ट्रीय मिशन है उसके मार्गदर्शन में जलवायु परिवर्तन की गतिविधि पर सहकारी और एकजुट कार्रवाई सुनिश्चित करने हेतु ठोस संस्थागत समन्वय तंत्र के उद्देश्य से शुरू किया गया है। तो जो भारत सरकार का विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग है, जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए एक समन्वित प्रयास के लिए जो राष्ट्रीय मिशन हमारे आठ जो मिशन है उसमें से एक है ये मिशन। तो उसके उसमें समन्वय तंत्र के उद्देश्य से शुरू किया गया। ज्ञान प्रकोष्ठ के लिए विकसित वेब पोर्टल के माध्यम से जलवायु परिवर्तन पर सूचना का प्रशासन प्रसार प्रसारण जो है वो किया जा रहा है। विभिन्न ज्ञान सहभाजन कार्यशाला कार्यशालाओं और कार्यक्रमों को उत्तराखंड, झारखंड और असम जैसे राज्यों के साथ आयोजित किया गया है। भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद से जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में कार्यरत वैज्ञानिकों के दल ने भी जलवायु परिवर्तन संबंधी ज्ञान का आदान प्रदान करने हेतु जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रकोष्ठ का दौरा किया है। तो ये 2015-16 में एस्टेब्लिश हुआ है, मेन जलवायु परिवर्तन के ऊपर है ये। फिर आप बात करते हैं सातवां जो हमारा पॉइंट है वो है एन ए एफ सी सी के तहत मंजूर परियोजना का कार्यान्वयन। राज्य के जो सिरमौर जिला है उसके जो छोटे किसान हैं, सीमांत किसान हैं और ग्रामीण महिलाओं सहित जलवायु परिवर्तन के जोखिमों को कम करने और अनुकूली क्षमता में सुधार के लिए जलवायु स्मार्ट समाधान के माध्यम से हिमाचल प्रदेश में सूखा उन्मुख जिले में कृषि निर्भर ग्रामीण समुदायों की दीर्घकालिक आजीविका नामक परियोजना को जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय अनुकूलन कोष से 20 करोड़ की लागत से शुरू किया गया है। ठीक है, तो उस ये हमारा सातवां पॉइंट है, सिरमौर जिले में शुरू किया गया है एन ए एफ सी सी जलवायु परिवर्तन के प्रति अनुकूलन के लिए। फिर है आठवां, राज्य स्तरीय पर्यावरण उत्कृष्टता पुरस्कार को शुरू करना। राज्य सरकार ने राज्य स्तरीय पर्यावरण उत्कृष्टता पुरस्कार को शुरू किया है और इसमें भविष्य में राज्य की उन संस्थाओं और व्यक्ति को, व्यक्तियों को विभिन्न श्रेणियों में हर साल जो है वो सम्मानित किया जाएगा जो पर्यावरण संरक्षण और सतत विकास को बढ़ावा देने में जो है वो उत्कृष्ट जो है भूमिका निभाएंगे। आ, इसके अंतर्गत प्रशस्ति पत्र के अलावा पहला पुरस्कार पचास हजार का, दूसरा जो है वो पच्चीस हजार रुपये का जो है वो पुरस्कार जो है वो दिया जाएगा। हिमाचल प्रदेश सरकार ने 2011 में प्लास्टिक और पॉलिथीन की थैलियों पे जो है वो प्रतिबंध लगाया है। फिर हम बात करते हैं G F C, G C F, green climate fund, हरित जलवायु कोष। राज्य सरकार हरित जलवायु कोष के तहत सिंचाई एवं जन स्वास्थ्य विभाग वन क्षेत्र के की निम्नलिखित उद्देश्यों की पूर्ति हेतु कार्य योजना को लागू करने हेतु बजट और वित्त प्रावधान हेतु जो है वो परियोजना प्रस्तावित की जाएगी। तो इसमें क्या है, एक तो समुदाय आधारित जल संचय संचयन और प्राकृतिक जल संसाधनों के प्रबंधन को सिंचाई एवं जन स्वास्थ्य विभाग से लागू करना। दूसरा है जलवायु प्रत्यास्थायी संबंधित परिणाम प्रबंधन को वन विभाग के माध्यम से लागू करना। तो ये ग्रीन क्लाइमेट फंड है।
ये मतलब एस्टेब्लिश किया गया है हिमाचल में। तो ये जो सारे टॉपिक थे एक से लेकर नौ तक, ये आपके इकोनॉमिक सर्वे से लिए गए थे। ये हर साल जो है अपडेट होते रहता है इकोनॉमिक सर्वे। तो अब जो अगला इकोनॉमिक सर्वे है 2019-20 का है, वो आएगा। तो जैसे ही आएगा वो लगभग मार्च मार्च में आता है, तो वैसे ही हम उसको अपलोड करेंगे, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। फिर अब हम नेक्स्ट बात करते हैं जीव जंतुओं की। फौना हिमाचल प्रदेश में जो है वो संपूर्ण भारत में जो है वो जीव जंतुओं की नवासी हज़ार चार सौ इक्यावन जानवरों की प्रजाति पाई जाती है, जिसमें से सत्तावन सौ इक्कीस, पाँच हज़ार सात सौ इक्कीस प्रजातियां जो है वो भारत जो है वो हिमाचल में पाई जाती है। तो आप देख सकते हैं कि जैव जो जीव जंतुओं की प्रजातियों की छः पॉइंट चालीस परसेंट हिस्सा जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। अगर वन point seven percent area है पॉइंट, तो उसके हिसाब से जैव विविधता हिमाचल में ज़्यादा है। अपने क्षेत्रफल से चार गुना ज़्यादा जैव विविधता जो है वो जीव जंतुओं के मामले में, और लगभग पाँच एक गुना जो है वो साढ़े चार से पाँच गुना जो है वो वनस्पतियों के मामले में जैव विविधता जो है वो हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है। इन प्रजातियों में स्तनधारियों की सतहत्तर, जो पाँच हज़ार सात सौ इक्कीस प्रजातियां उसमें स्तनधारियों की सतहत्तर है, रेंगने वालों की जो है रेप्टाइल की चौवालीस है, एम्फीबियन की सत्रह, मछली की इक्यासी और कीटों की चार हज़ार तीन सौ बासठ। तो इंसेक्ट्स की सबसे ज़्यादा प्रजातियां हैं सत्तावन सौ इक्कीस में। और उसके बाद जो है आपकी फिर आ, मछली की प्रजातियां हैं और ये सारी प्रजातियां आती हैं फिर। अच्छा, हिमाचल का राज्य पक्षी जाजुराना है, वेस्टर्न ट्रैगोपान। राज्य पशु बर्फीला तेंदुआ है, स्नो लेपर्ड। जिला सिरमौर के सुकेती में भारत का पहला जीवाश्म उपवन फॉसिल पार्क है स्थित। कस्तूरी मृग को गांगुल सिया वन्यजीव अभ्यारण्य में सुरक्षित रखा गया है। कस्तूरी मृग कुफरी में इसका प्रजनन केंद्र है, शिमला के कुफरी में। अच्छा, अगर हम बात करें कुछ लुप्तप्राय और संकट संकटग्रस्त प्रजातियों की, तो हिमाचल प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड की एक फरवरी 2017 को बैठक हुई थी टॉलैंड शिमला में। और ये बैठक जो हुई है वो जैव विविधता अधिनियम 2002 के अंतर्गत जो है उसकी धारा 38 के द्वारा जो प्रदत्त शक्तियां प्रयोग की गई हैं उसके अंतर्गत उन्होंने जैव विविधता बोर्ड की जो बैठक हुई उसमें हिमाचल प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड ने कुछ पादपों को यानी पौधों को, वनस्पतियों को और कुछ वन्य जीव प्रजातियों को अधिसूचित किया है जो कि विलुप्ति के कगार पर हैं। तो अगर हम पादपों की बात करें, वनस्पतियों की बात करें, तो उसमें जो विलुप्ति के कगार पे वनस्पतियां हैं वो है मोहरा, अतीश, रतनजोत, जारका, खशमल, हिमालयन बिर्च, सलाम पंजा, गाजर मूला, काकोली, जंगली लहसुन जिसको बोलते हैं, कुटकी, जीवक, ड्वार्फ जैस्मिन, शीर काकोली, रिद्धि, जटामासी, दूधिया बच, बनककड़ी, नेर धूप, नागधनु, हिमालयन ब्लेंडर नट कहते हैं जिसको, चिरायता, बिरमी, नागछत्री जिसको हिमालयन ट्रिलियम भी कहा जाता है। तो ये कुछ पादप जो हैं वो विलुप्ति के कगार पे हैं। अगर हम जीव जंतुओं की बात करें तो स्टेप ईगल, तिब्बती भेड़िया, हिमालयन सैरो, चीर पिजेंट, बियर्डेड गिद्ध, वाइट रैम्प्ड गिद्ध, स्लेंडर्ड बिल्ड गिद्ध, हिमालयन टहर, हिमालयन कस्तूरी मृग, regal Apollo, snow Apollo, Himalayan tree मेंढक, कोकेलस पिजेंट, रेड हेडेड गिद्ध, जाजुराना और बल्फीदा तेंदुआ। ये कुछ लुप्तप्राय और संकट प्रजातियां हैं जिसे हिमाचल प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड ने जो है वो अधिसूचित किया है। आ, तो ये हमारा जो है वो टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। इसके बाद हमने जो है वो जैव विविधता टॉपिक है, राष्ट्रीय पार्क है और जैव विविधता में गिरावट वगैरह जो है वो और हिमाचल प्रदेश की फॉरेस्ट पॉलिसियाँ जो है वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़नी है। धन्यवाद।